आज हम डिसकस करेंगे 17 सेप्टंबर 2020 के डेली करंट अफेर्स जो की आपकी एक्जाम पॉइंट आफ व्यू से बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट होने वाले हैं तो दोस्तो हर बार की तरह सबसे पहले हम टेस्स करेंगे उसके बाद हम आज के एक रंट फेर्स करेंगे तो स्टार करते हैं आज की वीडियो को और अगर आप हमारे चैनल पे नए है तो चैनल को फटा पट सब्सक्राइब कर दो और बेल आइकन को जरूर प्रेस करें तो टेस्ट देख लेते हैं जो हमने कल दिया था तो सबसे पहला जो question आपसे पूचा गया था वो था मनाया जाता है next question था जो दोस्तो हमारा टेस्ट वो यह था Prime Minister Modi launches seven urban infrastructure projects in Bihar how many of them are later to water supply तो Prime Minister Modi जी ने दोस्तो साथ urban infrastructure project जो थे उसको बाहरत में inaugurate किया था ठीक है तो उनमें से जो कितने project थे जो water supply के later थे तो इस वाज से ही उतर था दोस्तो option number eight that is चार तो चार project जो थे जो water later के waters के later थे ठीक है तो यह आपको याद रखना है water supply के later थे question number third की तरफ चलते है question अब जो तीसरा पूछा गया था वो था union cabinet अप्रूब establishment of aim said union cabinet ने दोस्तों अप्रूब किया था establishment of all Indian institution of medical science को कहां पे तो सही उतर जो था इसका option number B था दोस्तों बिहार तो बिहार में जो है union cabinet ने aims को प्रूब किया था तो यह आपको याद रखना है यह था तीसरा question fourth question test का जो हमने पूछा था तो यह था according to ADB India's economy is expected to contract भाई तो ADB के अनुसार दोस्तों भारत की जो अर्थवे वस्ता थी वो कितने प्रतिशत जो है श्रिंक करनी थी तो यह बताया गया था ADB के अनुसार तो सही उतर था option number C that is no percent तो सही उतर किया था 9% जो थी भारत की economy जो थी वो श्रिंक करनी है according to ADB Asian Development Bank पाचमा question जो पूछा गया था वो यह था कि International Day of Democracy जो है यह कब मनाया जाता है तो इसे ही उतर था option number B that is September 15 को तो 15 September को International Day of Democracy मनाया गया question number 6 देख लेते हैं who has been appointed as the Executive Director of World Bank तो विशव बैंक के दोस्तो कारेकारी नीदेशक के रूप में किसे न्युक्त किया गया था तो यह आपसे question पूछा गया था तो यह इसके चार option थे दोस्तो सुमित कुमार शुवाश कमात इसका जो सही उतर था दोस्तो वो था option number C that is Rajesh Khuller तो Rajesh Khuller जो है इनको हाली में दोस्तो अभी Bishop Wank के जो है executive director appoint किया गया था question number 7 जो पूछा गया था वो यह था कि आरुन जेटली memorial sport complex जो था यह कहां बनाया जा रहा है दोस्तो याद रखना आरुन जेटली memorial sport complex तो यह कूण सी district में पूछा गया था यह बनाया जाएगा तो दोस्तो इसका सही उतर था कढ़ुआ डिस्तिक option number C that is कढ़ुआ डिस्तिक में यह बनाया जाएगा तो आपको याद रखना है ठीक है चलो next question पर चलते है question number 8 पर चलते है सुमीर कुमार खड़े has been appointed as the executive director जो समीर कुमार खड़े थे इनको हाली में executive director जो था नियुक्त किया गया था important question था दोस्तों यह test में आप से पूछा गया था तो इसका सही उतर था option number A that is Asian development bank तो Asian development bank के हाली में सुमीर कुमार खड़े जो थे इनको पॉइंट किया गया था executive director ठीक है दोस्तों question number 9 जो था दोस्तों हमारा question number 9 था वो यह था कि United Nations ने United States ने हाली में दोस्तों export जो है कितनी items का export जो बैंड किया है चाइना के शीजियांग रीजन से ठीक है शीजियांग रीजन से United States ने कितना export जो है वो बैंड किया तो सही उतर था दोस्तों option number B that is 5 ठीक है तो पांच चीजों का जो export है अमेरिका ने बैंड किया तो यह आपको याद रखना है question number 10 जो पूछा गया था टेस्ट में वो यह था who has been conferred with euro money lifetime achievement award 2020 तो euro money lifetime achievement award जो 20-20 का था तो इससे किसे समानित किया गया था तो इसका सही उतर था option number A that is अधित्य पूरी जो कि क्या थे MT और CEO थे HDFC बैंक के ठीक है दोस्तों तो यह test थे तो आप अपने आपको score दे सकते हैं कि आपने 10 में से यह भारत में पहला जो है बिजली वित्रन कंपनी कौन सी है दोस्तों फर्स्ट पावर डिस्ट्रिविशन कंपनी भारत में कौन सी है जो की e-office system जो है उसको adopt करेगी तो important question है दोस्तों electronic office system adopt करेगी अभी हाली में एक power distribution company तो उस distribution company का जो नाम है that is मद्यशेत्र विद्युत वित्रन कंपनी तो आम आपको याद रखना है इसका नाम क्या है that is मद्यशेत्र विद्युत वित्रन कंपनी इसका नाम है important question था question number second देख लीजिए दोस्तो question number second जो था the second global preparedness monitoring board gbmb reporter titled a world in disorder was released recently तो दोस्तों second global preparedness monitoring board की एक report है जिसकी टाइट जिसका टाइटल है world in disorder उसको हाली में जो है release किया गया है तो आपको बताना है कि the gpmb is the arm of which organization ठीक है तो जो global preparedness monitoring board है यह किसकी organization यह इसकी arm जो है कौन सी organization से जूड़ी है ठीक है तो यह आपको पता लगया यहां है कि जो मतलब preparedness monitoring board है उसने अभी हाली में एक report जो है उसको release किया है इस report का नाम है word in disorder पहला तो यह आपको याद रखना है दूसरा कि जो gpmb है यह आम है कौन सी organization की तो इसका सही उतर है दोस्तों वह है आपका world health organization और world bank ठीक है तो world health organization और world bank की यह जो है आम है तो यह आपको याद रखना है अभी WHO की अगर मैं बात करता हूं तो इसका headquarter है जनेवा Switzerland में ठीक है फांड कप किया गया था 7 April 1948 को फांड किया गया था उसी के साथ अगर मैं world bank की बात करता हूं तो world bank की जो headquarter है that is Washington DC में इसका headquarter है उसके बाद इसके president जो है that is debit malpass right तो यह important point आपको याद रखने है question number third देख लिजिए the central government has increased the scholarship amount under प्रगहती and सक्षम scholarship scheme for the student of which state or UT तो recently जो है दोस्तो central government ने क्या किया है कि scholarship जो है amount जिसका जो कि प्रगहती के अंदर आती है उसकी amount increase कर दी है और सक्षम scholarship schemes की भी amount जो increase कर दी गई है और आपको बताना है कि यह कौन से student कौन से state UT के students के लिए किया गया है central government के दोरा तो सही उतर होगा दोस्तो आपका जमू और कश्मीर तो जमू और कश्मीर के students के लिए हाली में यह प्रग्रीति के अंदर जो भी scholarship schemes आती है इनको बढ़ा दिया गया है इनकी amount को बढ़ा दिया गया है backyard horticulture program ठीक है तो यह backyard horticulture program जो है horticulture department है किसी state या UT का उसने हाली में launch किया है ठीक है तो यह जो backyard horticulture program है यह under capex scheme के अंदर आता है ताकि यह organic fruit production को promote कर सके तो आप से यह पूछा गया है कि यह कौन से state या UT के द्वारा इसको launch किया गया है ठीक है कौन से state है UT के horticulture department के द्वारा लांच किया गया है तो उसका सही उतर है दोस्तों जमू और किश्मीर के horticulture department के द्वारा इसको launch किया गया है और इस scheme का नाम आपको याद रखना है program का नाम आपको याद रखना है that is backyard horticulture ठीक है चलो question number 5 देख लीजिए which state government has signed MOU with small industry development bank of India to develop the MSME ecosystem ठीक है तो कौन सी state government के द्वारा हाली में एक memorandum of understanding जो है sign up किया गया है small industry development bank of India के साथ ठीक है ताकि वो MSME ecosystem को develop कर सके MSME means micro small and medium enterprises ecosystem को develop कर सके तो इसका जो सही उतर है दोस्तों वो रहेगा आपका राजस्तान तो आपको नाम याद रखना है that is राजस्तान तो राजस्तान इसका सही उतर होगा question number 6 देख लेते हैं who has been appointed as the brand investor of great learning तो ये भी दोस्तों बहुत ज़्यादा important question है कि जो अभी recently brand master point हुए है great learning के तो ये किनको point किया गया है तो इसका सही उतर है दोस्तों विराट कोली तो विराट कोली को जो है अभी brand master newkt किया गया है great learning के तो important question है आपको याद रखना है paper points में एकसर ऐसे question आपको देखने को मिलेंगे question number 7 देख लिजिए दोस्तों the proposed orbital rail corridor will be implemented in which of the falling state तो दोस्तों जो proposed orbital rail corridor है उसको अभी कोन सी state में जो है implement किया जाएगा तो इसका सही उतर होगा दोस्तों हरयाना तो इसको हाली में जो हरयाना में implement किया जाएगा तो ये भी दोस्तों important question है तो ये आपको याद रखने है ठीक है question number 8 की तरह चलते हैं आज का question number 8 है हमारे पास वो रहेगा दोस्तों name the report that was published by global preparedness monitoring board which criticized many more leaders from their response to pandemic तो अभी दोस्तों एक report जो है उसको publish किया गया था global preparedness monitoring board के द्वारा जो की criticize करती है world के बहुत सारे leader को for their response to the pandemic तो उन्होंने किस तरह से जो अभी covid-19 का जो pandemic चल रहा है उन्होंने किस तरह से इसको respond किया है ठीक है उसको ये criticize करती है तो ये कौन सी उस report का नाम आप से पूछा गया है तो इस report का नाम है word in disorder तो ये हाली में दोस्तों अभी हमने ऊपर question cover किया है ठीक है word in disorder तो आपको याद रखना है चलो next question देख लएते है question number 9 the astronomer at UK with Cardiff University had found phosphine on the cloud of which planet तो ये दोस्तों बहुत ज़्यदा important question है कि अभी astronomer है एक United Kingdom based जो Cardiff University है उन्होंने अभी दोस्तों फॉस्फिन जो है वो found की है clouds पे किस planet के तो ये पूछा गया कि कौन से planet के clouds पे उन्होंने phosphine found की है तो इसका सही उतर होगा दोस्तों बिनस तो शुकर जो है जो बिनस planet है उस पे अभी जो है उसके clouds पे उन्होंने phosphine found की है तो ये याद रखना है अबको important है question number next की तरफ चलते हैं हमारा जो आज का next question 10th है वो है which state to implement e-master role in all government department by jan 2021 तो कौन सी state है जो की अभी e-master role जो है सभी departments में जो है implement करेगी jan 2021 से तो important question है ये भी दोस्तों की e-master role जो है कौन सी state के दोरह implement किया जाएगा तो इसका सही उतर होगा दोस्तों Odisha तो Odisha state जो है अभी e-master role को implement करेगी दोस्तों तो यह आपको याद रखना है अब यह जो दोस्तों e-master role है यह क्या करता है तो e-master role basically है क्या तो यह क्या करेगा यह दोस्तों monitor करता है payment of minimum wages को और timely deposit करेगा insurance और provident fund dues को तो यह अभी हाली में कौन से राज्जे के दोरह लाग को किया गया है तो यह आपको याद रखना है ठीक है दोस्तों चलो next question अब इलावत पर चलते हैं यह बहुत ज्यादा important question है कि who has been signed by Amazon for its Alexa voice assistant तो Alexa voice assistant के लिए हाली में दोस्तों Amazon के दोरह किसको sign किया गया है तो सही उतर होगा दोस्तों Amitabh Bachan तो Amitabh Bachan को जो है हाली में Amazon के दोरह sign किया गया है उनकी Alexa voice assistant के लिए तो यह आपको याद रखना important question है Amazon के बारे में बात करते हैं तो Amazon के CEO है that is Jeff Vezos और found हुआ था Amazon 5 July 1994 को headquarter कहां पे Washington DC में इसका headquarter है next question देखते है question over 12 India signed a statement of intent on defense tech cooperation with which country तो भारत नहीं दोस्तों अभी statement of intent जो है on defense tech cooperation जो है sign किया है कौन सी country क साथ sign किया है यह important question है और यह आपको याद रखने है तो इसका सही उतर है दोस्तों आपका USA United States of America तो United States of America के साथ भारत ने अभी जो है intent on defense tech cooperation जो है इसको sign किया है तो दीक है यह आपको याद रखने question number 13 की तरह बढ़ते हैं who has been appointed as a brand ambassador of pay टीम first games तो यह भी बहुत ही ज्याद appointment के लिए यह बहुत ज्यादा important question है तो इसका जो सही उतर होगा दोस्तों सचीन तेंदुलेकर तो सचीन तेंदुलकर जो है इनको हाली में pay टीम first games के brand master nuked किया है तो यह आपको याद रखने है ठीक है अभी pay टीम के बारे में थोड़ा बात करते हैं तो इनके जो president है that is Amit इतना है found किया गया था बीजे शेखर शर्मा जी के दोरा found found हुआ कब था अगस्त 2020 में और इसका headquarter है noida UP में ठीक है दोस्तों याद रखने है चलो next question के तरफ चलते है question of 14th है तो union government ने दोस्तों हाली में band किया है export of which major vegetable तो कौन सी major vegetable का हाली में जो import है export है उसको band कर दिया ग रखने है चलो question number 15th की तरफ चलते हैं आज का question number last जो हमारा वो discuss करेंगे which country will remove क्यों Elizabeth as head of the state तो कौन सी country जो है क्यों Elizabeth जो है उसको head of the state जो है वो remove कर देगी ठीक है head of the state की पद्दी से उसको remove कर देगी तो इसका सही उतर है दोस्तो बार्बर दोस्त ठीक है तो बार्बर दोस मैं आपको बता चुका हूँ क्यों Elizabeth को अभी remove कर देंगे capital है इसकी bridge town right और इसकी currency क्या है that is Barbados dollar तो Barbados dollar इसकी क्या है currency है तो यह इसके दो statement of intent जो defense tech corporation पे है कौन सी country के साथ sign की है तो चार options आपके सामने है answers आपको देने है ठीक है चलो second question which institute gets DCGI node to resume trials of Oxford covid-19 vaccine तो कौन से institution को अभी DCGI node जो है वो मिला है ताकि वो अपने trials को फिर से resume कर सकता है of Oxford covid-19 vaccine के लिए तो institution का नाम जो है वो आपको बताना है तो यह रहे चार आपके सामने options answer आपको बताना है चलो question number third देख लिए तो union government ने हाली में बैंड किया export of which major vegetable तो कौन सी major vegetable का जो है union government के दोरा बैंड किया गया है तो चार options आपके सामने हैं दोस्तों answers आपको बताने हैं चलो नेक्स question देख लिए फटा फट will be implemented in which of the falling state तो जो यह proposed orbiter rail corridor है यह हाली में कून सी state में implement की जाएगी तो यह चार है option आपके सामने answer आपको बताना है फटा फट बताईए चलो six question है जो question पढ़ लिजिए पहले कि जो horticulture department है किसी state या यूटी का वो अभी backyard horticulture program under capex scheme जो है इसको launch करेगा to promote organic food production तो उस state या यूटी का आपको ना बताना है यह रहे चार option ठीक है यह चार options है इसका answers जो है आपको बताने है नेक्स question देख लिए question number 7 the center government has increased the scholarship amount under प्रगर्थी and सक्षम scholarship scheme for student of which state or यूटी तो center government ने हाली में scholarship amount बढ़ाई है जो बच्चे प्रगर्थी और सक्षम scholarship scheme के अंडर आते हैं कौन सी state है यूटी के बच्चे तो यह रहे आपके चार options आपको बताने है चलो next question देख लिए question number 8 the astronomer at UK West Cardiff University have found phosphine on the cloud of which planet तो कौन से planet के cloud पे उनको phosphine जो है वो मिला है तो यह आपको बताना है तो यह रहे चार option answer आपको बताने है question number 9 देख लिजिए हाली में किन को appoint किया गया है brand master of patium first game who has been appointed as the brand master of patium first game तो चार option आपके सामने answer आपको बताना है और आज का test का last question जो है which country removed क्यों Elizabeth as head of state तो कौन सी country ने हाली में क्यों Elizabeth को जो है आपने head of state से remove किया है तो यह रहे दोस्तो चार आपके सामने options जो answer जो है आपको बताने हैं उमीद करता हूँ दोस्तो वीडियो को अच्छी लगी होगी तो प्लीस वीडियो को like जरूर करें दोस्तो subscribe की बहुत ज़्यादा जरूरत है हमें तो subscribe करें और साथ में अगर आप first time हमारी वीडियो देख रहे हैं और आगे हमारी वीडियो देखना चाहते हैं तो right side में आपको bell icon मिलेगा उसको subscribe उसको भी प्रेस कर दें ठीक है फटाफट प्रेस कर दें शेर दोस्तों अपने दोस्तों को बीच में वीडियो को जरूर करें thank you friends thanks for watching and god bless you all